फ्रेंड्स, हर एक क्रिएटर्स का यूट्यूब पे आने का सिर्फ एक ही रीजन है, वो है पैसा। लेकिन आप यूट्यूब से तभी पैसा कमा सकते हो जब आपका चैनल मोनेटाइज होगा। लेकिन एक दूसरा तरीका भी है, अगर आपका चैनल मोनेटाइज नहीं है तो भी आप अर्निंग कर सकते हो, वो है sponsorship. लेकिन यहीं पे बात आ जाती है कि हमारे चैनल पर मैम 100, 200, 500 Views आता है तो मुझे कैसे sponsorship मिलेगा। तो आपको टेंशन लेने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। मैं आज आपको बताऊंगी कि अगर आपके चैनल पर 100, 200 या यूँ कहें 500 Views आता है तो आपको sponsorship कैसे लेना है। मैं कोई भी वेबसाइट के बारे में या किसी भी एप्लीकेशन के बारे में नहीं बताऊंगी जो कि बहुत सारे क्रिएटर्स बताते हैं, वो एक तरीके से फ्रॉड है। उस तरीके से आप कभी भी sponsorship नहीं ले सकते हो। मैं एकदम रियल एंड जेन्युइन तरीका बताऊंगी कि जिसके माध्यम से आप sponsorship ले सकते हो, या यूँ कहें बहुत सारे क्रिएटर्स लेते हैं जिनके चैनल पर 100, 200, 500 Views आते हैं। अगर आप एक न्यू क्रिएटर्स हो तो अगर आप यूट्यूब पे अर्निंग करते हो या पैसे कमाते हो, आपका चैनल मोनेटाइज नहीं है तो आपका यूट्यूब पे मन लगा रहता है या यूँ कहें मोटिवेट होते रहते हो। लेकिन अगर आप यूट्यूब से पैसे नहीं कमा पाते हो तो 2, 3, 4 महीने में डीमोटिवेट हो जाते हो और यूट्यूब को छोड़ देते हो। लेकिन आपको मेरे भाई छोड़ना नहीं है। मैं आज आपको बताऊंगी कि अगर आपके चैनल पर 100, 200, 500 Views आते हैं तो ईजिली आप कैसे sponsorship लेकर काफ़ी ज़्यादा अच्छी खासी अर्निंग कर सकते हो। तो बने रहना वीडियो में अंत तक, वीडियो बहुत ही इंटरेस्टेड होने वाली है, इसलिए बिना स्किप किए लास्ट तक देखना। और वीडियो स्टार्ट करने से पहले कल वाली वीडियो का Winner देख लीजिए। ये भाई Winner है, सिंपली आप इनको जाकर सपोर्ट कीजिए। सपोर्ट करोगे तो ही सपोर्ट मिलेगा। और हाँ, जो लोग इस चैनल पे पहली बार आए हैं या इस वीडियो पे पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को ऑल पे प्रेस कर लीजिए ताकि नेक्स्ट वीडियो सबसे पहले मिले, और एक लाइक कर दीजिए। अब चलिए वीडियो की तरफ। फ्रेंड्स, अब बात करें कि आपके चैनल पर 100, 200, 500 Views आता है तो आपको sponsorship कैसे लेना है, या यूँ कहें कि आपके चैनल पर 100, 200, 500 Views आते हैं तो कितना चार्ज करना है। सबसे पहले आप जान लीजिए कि आपके चैनल पर कितने Views आते हैं तो कितना चार्ज करना है, और उसके बाद मैं आपको बताऊंगी कि कैसे आपको sponsorship लेना है। नंबर 1, मान लीजिए आपके चैनल पर 100 Views आते हैं तो आपको 200 से 300 चार्ज करना है, इससे ज़्यादा नहीं। 300 बोलोगे तो कंपनी होते करते आपको 150 से 200 रुपये देगी। अगर आपके चैनल पे 500 Views आते हैं तो आप 1000-1200, मतलब 1000 से 1200 आपको कंपनी को डिमांड करना कि मैं इतना लूँगा, और तब आपको कंपनी 700 से 800 रुपये ईजिली दे देगी। इसी तरीके से अगर आपके चैनल पर 1000 Views आते हैं तो आपको कंपनी से 2000 से लेकर 3000 रुपये डिमांड करना है। आपको कंपनी से 2000 से 3000 का डिमांड करना है तो कंपनी बात करते करते आपको ईजिली 2000 से 1500 रुपये दे देगी। अब बात करें कि कितना डिमांड करना है तो ये तो आपको कंफर्म हो गया कि कितने Views पर कितना डिमांड करना है। अब बात करें कि आपको sponsorship लेना कैसे है, तो मैं दो तरीके आपको बताऊंगी, उस दोनों तरीकों को आपको फॉलो करना, वो दोनों तरीके से आपको sponsorship 100% मिल जाएगी। नंबर 1, आप जब भी अपने YouTube channel को क्रिएट कीजिए या बनाइए, आपके अबाउट सेक्शन में एक ईमेल आईडी होनी चाहिए, जो कि आपको पता है कि मैं बहुत सारी लाइव स्ट्रीम में चैनल चेक करती हूँ तो 99% लोग अपने अबाउट सेक्शन में ईमेल आईडी नहीं देते हैं, जो कि आप मेरे अबाउट सेक्शन में आप देख सकते हैं कि ईजिली एक ईमेल आईडी पड़ी हुई है। ये एज ए sponsorship के लिए, जिनके चैनल पे ज़्यादा व्यूज़ आता है उनको तो ईजिली sponsorship मिल जाता है ईमेल आईडी के थ्रू, लेकिन इस टाइम काफ़ी ज़्यादा मतलब कंपनी एक्टिव है, छोटे क्रिएटर्स को sponsorship दे रही है। उसके पीछे का सिर्फ एक रीज़न है कि इस छोटे क्रिएटर्स कम पैसे में sponsorship कर लेते हैं, अर्थात 400 से 500 1000 रुपये में ईजिली वो sponsorship कर लेते हैं। इसीलिए कंपनी छोटे क्रिएटर्स को ज़्यादा टारगेट कर रही है। तो अगर आपने अपने अबाउट सेक्शन में ईमेल आईडी नहीं दे रखा है तो जाके फटाक से इस वीडियो को देखने के बाद एक sponsorship ईमेल आईडी ऐड कर दीजिएगा। एक तरीका ये हो गया, क्योंकि इससे आपको क्या होगा, कंपनी आपको मेल करेगी और अगर आपके चैनल्स पर इंटरेस्टेड है, आपके रेगुलर व्यूज़ अगर 500 से 400 व्यूज़ आते हैं तो कंपनी आपको मतलब ईमेल करेगी, वहाँ से आप उनसे बात कीजिए और अपना चार्ज बता दीजिए। तो एक तरीका ये हो गया। दूसरा तरीका, आप अपने कैटेगरी, मैं किसी एक कैटेगरी की बात नहीं कर रही हूँ, नहीं बहुत सारे लोग कहोगे कि मैम ये तो आपने टेक की बात की है, कुकिंग का बात नहीं किया, ब्लॉगिंग का बात नहीं किया। भाई मैं किसी एक कैटेगरी की नहीं, सारे कैटेगरी की बात कर रही हूँ। आपका जो भी कैटेगरी हो, आप अपने से समथिंग जितना भी आपका व्यूज़ आता हो, जैसे आपकी क्लास के सहपाठी हैं, मान लीजिए आप क्लास 5 में पढ़ रहे हैं तो आपके क्लास 5 के सारे दोस्तों से आपकी बनती होगी। उसी तरीके से आपके यूट्यूब पे जितने भी व्यूज़ आते हैं तो उतने व्यूज़ वालों को आपको क्या करके रखना है, सब्सक्राइब करके रखना है और देखना है कि जो भी भाई जिनके 500 से 1000 व्यूज़ आ रहे हैं वो sponsorship किए हैं, तो ईजिली उनसे आप क्या कीजिए, कॉन्टैक्ट कीजिए और पूछिए कि भाई आप ये sponsorship कैसे लिए हैं या जो sponsorship किए हैं उसका कॉन्टैक्ट नंबर मुझे दे दीजिए। और उनसे आपको बात कैसे करनी है, ईजिली उनके अबाउट सेक्शन में या यूँ कहें कि उनके डिस्क्रिप्शन में एक इंस्टाग्राम आईडी ज़रूर होगी, क्योंकि हर क्रिएटर्स इंस्टाग्राम, फेसबुक, ट्विटर के आईडी अपने डिस्क्रिप्शन में ऐड करता है या यूट्यूब के अबाउट सेक्शन में ऐड करता ही करता है। तो ईजिली आप वहाँ से उनके इंस्टाग्राम पे जाइए, वहाँ फॉलो कीजिए और उनको मैसेज कीजिए कि भाई आपने जो कल वाली वीडियो पे स्पॉन्सर किया था तो प्लीज़ आप ही जितना मेरा भी व्यूज़ आता है मुझे भी दे दीजिए, मैं भी स्पॉन्सर करना चाहता हूँ क्योंकि मुझे पैसे की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। तो क्योंकि वो आपके क्लासमेट हैं, आपके जैसा व्यूज़ आता है तो ईजिली वो आपको आपका कॉन्टैक्ट नंबर, मतलब वो sponsorship कंपनी का नंबर दे देंगे और आप ईजिली अपने कंपनी से या जिस भी कंपनी का sponsorship वो कॉन्टैक्ट नंबर देंगे वहाँ पे आप बात कीजिए और उनसे कहिए कि मुझे आपके sponsorship में इंटरेस्ट है, मैं आपका स्पॉन्सर करना चाहता हूँ। तो कंपनी आपसे इंटरेस्ट रहेगी, थोड़ा मक्खन मालिश कीजिएगा, थोड़ा बढ़ा चढ़ा के आप कंपनी से बात कीजिएगा।
तो 100% आपको कंपनी रिस्पॉन्स भी देगी और आपको sponsorship देगी। ये एकदम जेन्युइन तरीका है। बाकी आप किसी एप्लीकेशन, किसी वेबसाइट के माध्यम से आप कितना भी मैसेज कर लीजिए, कोई भी कंपनी रिस्पॉन्स नहीं देने वाली। जैसे मेरे चैनल पे 5000 से 8000, 10,000 Views आता है, तो उसी चैनल्स को मैंने टारगेट करके रखा जिनके चैनल पे इतना व्यूज़ आता है। और ईजिली अगर वो अपने चैनल पे स्पॉन्सर करते तो मैं उनसे बोलती हूँ कि भाई आपने जो कल वाली वीडियो पे स्पॉन्सर किया था उसका मुझे मैसेज या कॉन्टैक्ट नंबर दे दीजिए, और वो मुझे ईजिली दे देते हैं क्योंकि उनका भी उतना ही व्यूज़ आता है जितना कि मेरा आता है। और मैं उनसे बात करके मैं sponsorship कर लेती हूँ। आज तक मैंने जितना भी sponsorship किया यही एक जरिया है, बाकी मेरे पास खुद ही मेल आता है। अगर आपके चैनल पर ज़्यादा व्यूज़ आएगा तो कंपनी आपको खुद टारगेट करती है या खुद आपको कंपनी मेल करती है, लेकिन कम व्यूज़ आता है तो एक यही एक जेन्युइन तरीका है। इसी तरीके से आप अपने चैनल्स पे sponsorship ले सकते हो और यूट्यूब से अगर अर्निंग नहीं हो रही है तो sponsorship से अर्निंग करके अच्छी खासी अर्निंग कर सकते हो। ये एकदम जेन्युइन तरीका था जो मैंने बता दिया। I hope आपको ये वीडियो बेहतरीन एंड नॉलेजेबल एंड इंटरेस्टेड लगी होगी। वीडियो पसंद आई हो और चैनल पे पहली बार आए हूँ तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लो, बेल आइकन को प्रेस कर लो और एक लाइक कर दो। मुझे इंस्टाग्राम फॉलो कर लो, मेरी इंस्टाग्राम आईडी techaishwarya23 है, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। फिर किसी नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं फ्रेंड, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।